Hello Friends, आज हम बात करेंगे Electron Precise Hydrites के बारे में मैंने पिछली वीडियो में वो Electron Deficient Hydrites के बारे में टेक अप किया था जिसमें हम लोगों ने देखा था कि Group 13 के जो elements थे जिसमें Boron, Aluminium, Gallium जो है वो Electron Deficient जिसमें Empty Orbital वाले हाइड़ाइड़े है Lewis Acid वाले hydrides जो है वो बना रहे थे ठीक है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि electron precise compounds या hydrides जो है वो कौन से होते हैं दूसरी classification के अंदर दूसरी category है ठीक है जिसमें हम लोगों ने कल take up किया था कि जो electrons के उपर depend करती है classification की electrons जादा है कम है या बराबर है तो यह वो category है जिसमें electrons जो एकदम बराबर present है ठीक है तो इसमें जो है मैं आपको समझाता हूँ कि देखिए ज़रा ध्यान से यहाँ पर जो group 14 के elements वो usually electron precise hydrides को form कर रहे है ठीक है इसमें जितने electrons चाहिए एक Lewis structure को बनाने के लिए उतने electrons जो है usually present होते हैं जैसे for example यहाँ पर हमारे पास हो गया methane मिथेन का अगर मैं outer shell electron की बात करूँ तो देखो 2s2 2p2 carbon के outer shell में present है ठीक है तो देखो s के अंदर दो electrons है p के अंदर single single ली occupy दो electrons है जब hybridization होगा hybridization होगा तो mixing of orbitals take place करेगा mixing of orbitals take place करने के बाद यह जो electrons है एक electron यहाँ से निकल के जो है इधर आ जाएगा तो अब देखो यहाँ पे s के अंदर एक electron present है p के अंदर तीन electrons present है यह चारो जो orbitals हैं यह empty orbitals हैं hydrogen के साथ bond बनाने के बाद इन लोगों की जो है यहाँ पे orbitals की pairing हो जाएगी तो यह एक tetrahedral geometry को form करेंगे तो usually जो electron precise compounds है वो group 14 बना रहा है और यह compounds जो है वो tetrahedral in nature होते हैं ठीक है मैं अपनी अगली वीडियो में electron rich compounds के बारे में बात करूंगा ठीक है आप subscribe like करते रिजिए मुझे अगली वीडियो मिलते हैं अगली वीडियो मिलते हैं